आज इस वीडियो में हम सीखेंगे Japanese language के N4 और N3 level के कुछ ऐसे स्पेशल वर्ड्स जो कि ना सिर्फ kaiwa में यानी कि Japanese language Conversation में बल्कि JLPT में भी अचानक आ जाते हैं और उनका एक बहुत स्पेशल मीनिंग होता है जो कि पूरे सेंटेंस को बिल्ड करता है। तो चलिए शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि Japanese language को काफ़ी हमारे पास जैसे कॉल्स आते हैं स्टूडेंट्स के कि ऑनलाइन सीखा जाए या ऑफलाइन सीखा जाए, क्या बेटर रहता है। तो देखिए ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों के अपने अपने फ़ायदे और नुकसान होते हैं। जैसे ऑनलाइन ट्रेनिंग के अंदर आपको ट्रैवल कॉस्ट और टाइम बच जाता है, वायरस से भी आप बच सकते हैं, लेकिन थोड़ी नेट की डिस्टर्बेंस वगैरह से क्वालिटी उतनी अश्योर्ड नहीं हो सकती। लेकिन ऑफलाइन के अंदर क्वालिटी का तो कोई इशू नहीं रहता, लेकिन ट्रैवल टाइम और हेल्थ रिस्क वगैरह रहते हैं, तो अपने अपने फ़ायदे और नुकसान होते हैं। तो इन दोनों चीज़ों के लिए आ, मैं कहूँगा कि nihongomax डॉट कॉम पर आप जाके पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि ऑफलाइन और ऑनलाइन का मिक्स लगेगा अगर आप स्टार्टिंग क्लासेस को टेस्ट करके देखेंगे, जिसमें आप एन फाइव से लेकर एन वन तक, kaiwa से लेकर बिजनेस जापानीज़ तक और जापानीज़ लोगों को किस तरह से इंग्लिश सिखाई गई है, ये सब चीज़ें आप हिंदी एक्सप्लेनेशंस के साथ सीख सकते हैं। तो आज ही जाकर देखिए nihongomax डॉट कॉम और इन केस आप इंटरेस्टेड हैं ऑफलाइन यानी कि इंस्टीट्यूट क्लासेस के लिए, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं Nihongomax में, और ऑनलाइन सेशंस को भी आप ले सकते हैं Nihongomax से। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम सीखेंगे नारुहोदो। नारुहोदो का अगर हिंदी में मीनिंग मैं आपको बताऊं तो इसका, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं अच्छा या फिर अच्छा अच्छा, तो इसको समझाना बड़ा मुश्किल है अगर आपसे कहूँ मैं अच्छा का क्या मतलब होता है हिंदी में। तो उसी तरह से नारुहोदो का मतलब अगर आप इंग्लिश में देखेंगे तो ओ आई सी, या फिर हिंदी में कहें तो अच्छा। तो इसका तब यूज़ होता है जब हम कहते हैं अ, अच्छा ये बात मुझे अब पता चली, या फिर हम्म बात तो सही है। तो जब हम किसी से अग्री कर रहे होते हैं या फिर हमें कोई नई चीज़ पता चलती है और उस नई चीज़ से भी हम अग्री कर रहे होते हैं कि हाँ भाई बात तो सही है, तब हम यूज़ करते हैं नारुहोदो। तो इसको kaiwa में यूज़ कीजिएगा। अगला वर्ड है चिनामिनी। चिनामिनी का मतलब होता है जैसे हम कहते हैं कि बाय the way, यानी कि जब हमें टॉपिक को चेंज करना है, जैसे कोई बात चल रही है कि आ, कल एग्ज़ाम है, हमें काफ़ी पढ़ाई करनी है, बाय the way तुम्हारे उस गेम का क्या हुआ जो तुम कल खेल रहे थे, तुम जीते या हारे, यानी कि मैंने टॉपिक चेंज कर दिया। ठीक है, आपने तोकोरोदे भी सुना होगा। तोकोरोदे एक बेसिक, अगर आपने बेसिक जापानीज सीखी है तो उसका एक वर्ड है। इसी तरह से चिनामिनी, यानी कि जब हम टॉपिक चेंज करते हैं, थोड़ा बहुत पीछे से रिलेटेड भी हो सकता है, लेकिन यूजुअली बिल्कुल अलग टॉपिक होता है, यानी कि इसका मतलब होता है बाय the way.
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम सीखेंगे सोनोतोरी या फिर सोनोतोरी दिसने। देखिए अलग से तोरी का मतलब होता है एज it is, ठीक है, जैसे कि है वैसे ही। तो सोनोतोरी यानी कि जैसा कि आपने कहा वैसा है, यानी कि जब आप किसी को अग्री करके ये कहते हैं कि हाँ आपकी बात बिल्कुल ठीक है या आपने बिल्कुल सही बात करी है, तो हम बोलते हैं सोनोतोरी या फिर सोनोतोरी दिसने। अगला वर्ड है तादाशी। ध्यान दीजिए ये तादाशी नहीं है, ठीक है, ये है तादाशी, इसमें आगे वाला ई नहीं है, तो ये अलग से हिरागाना में यूज़ होता है और स्पोकन लैंग्वेज में भी यूज़ होता है। इसका मतलब होता है जब जैसे कि अगर हम कोई एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, हम तीन चार चीज़ें बता रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप नए हॉस्टल में आए हैं तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि आप यहाँ पर पार्टी वार्टी भी कर सकते हैं, आप अपने फ्रेंड्स को भी बुला सकते हैं, आप आराम से रह सकते हैं, बस याद रहे कि शाम के पाँच बजे तक, यानी कि शाम के पाँच बजे के बाद आपको पार्टी वार्टी नहीं करनी है। यानी कि मैंने एक ऐसा क्लॉज डाल दिया, ऐसी एक कंडीशन डाल दी जो कि पीछे वाले सारे मैटर से डिफरेंट है, मतलब उसको एंटी क्लॉज कह सकते हैं या फिर एंटी कंडीशन कह सकते हैं, ठीक है। तो तादाशी हम तब यूज़ करते हैं जब हम कहते हैं बस एक बात का ध्यान रखना, ठीक है। अगर आप इसको इंग्लिश में देखेंगे डिक्शनरी वगैरह में तो आपको कन्फ्यूजन हो सकता है, इसलिए मैंने सोचा कि इसकी एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो याद रखिए कि आपको मैं बता रहा हूँ, जैसे मान लीजिए मैं रिस्ट्रिक्शंस बता रहा हूँ कि यहाँ पर ना बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस है, आप ये भी नहीं कर सकते, ये भी नहीं कर सकते, ये भी नहीं कर सकते। फिर मैं कह रहा हूँ तादाशी, यानी कि बस अगर आपने ये कंडीशन फुलफिल करी हुई है, फॉर एग्जांपल आपने कोई कार्ड बनवाया हुआ है या कहीं से परमिशन ली हुई है, तो आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो हमेशा मना करने के लिए नहीं आएगा, कहने का मतलब है कि ये पीछे वाली जितनी भी कंडीशंस हैं उनसे एक डिफरेंट कंडीशन, एक डिफरेंट या उल्टा क्लॉज बताने के लिए आएगा। सिमिलरली तादा भी होता है एक वर्ड कि बस इस बात का ध्यान रखें या बस इस बात का ध्यान रहे। तो तादा और तादाशी ये दो वर्ड्स हैं, स्पोकन में भी यूज़ होते हैं और आपके जैसे N4 या N3 की Dokkai कॉम्प्रिहेंशन पैसेज में भी ये आएगा, ज़रूर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला एक्सप्रेशन हम सीखेंगे रियोकाई या फिर रियोकाई शिमाश्ता। देखिए जिन्होंने बेसिक जापानीज सीखी हुई है उनको वाकारी माश्ता तो अच्छी तरह से आता है। अब हम सीखेंगे रियोकाई शिमाश्ता। रियोकाई का भी यही मतलब होता है वाकारी माश्ता, लेकिन देखिए वाकारी माश्ता जब आपने सीखा होगा तो इसका मतलब आपने जाना होगा I understood या मैं समझ गया, ठीक है। तो रियोकाई शिमाश्ता का भी यही मतलब होता है I understood, मैं समझ गया। लेकिन इसमें और ऐड कर दीजिए एक और मतलब कि मैं अबाइड भी करता हूँ, यानी कि मैं मानता भी हूँ, यानी कि मैं एग्री भी करता हूँ और मैं आपका ऑर्डर भी मानता हूँ, यानी कि ऑर्डर मानने के लिए भी रियोकाई शिमाश्ता यूज़ होता है। जैसे कि आपको कहा गया कि प्लीज़ ये ये कर दीजिएगा और उसके बाद आपको ये करना है, तो आप बोलेंगे रियोकाई शिमाश्ता, यानी कि मैं पूरी तरह से समझ भी गया हूँ और मैं एग्री भी करता हूँ और मैं ऑर्डर पूरी तरह से मानूंगा। तो अबाइड करने का भी इसमें ऐड कर लीजिए मीनिंग।
चलिए एक और वर्ड सीखते हैं, किनी शिनाइदे। किनी शिनाइदे को देखिए, जो भी ये वर्ड्स होते हैं किनी सुरु, किनी शिनाई, किगा आरू, किगा सुरु, तो इनमें हमेशा हम डिक्शनरी मीनिंग या इंग्लिश मीनिंग डाल के हम इसको ना मशीन की तरह, मैथमेटिक्स की तरह कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन सिंपल हिंदी का सहारा लीजिए। मैंने कई बार अपने यूट्यूब videos पे भी बताया, nihongomax डॉट कॉम पे भी बताया कि कैसे सेंटेंसेस में यूज़ करके आप इसको हिंदी में अगर सीखेंगे, हिंदी के जो हमारे यूजुअल एक्सप्रेशंस होते हैं उनके साथ साथ रख के इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ईजीली आपको ये आ जाएंगे। तो किनी शिनाइदे का आप मेन यूज़ होता है, आप ऐसे याद रख सकते हैं कि जब सॉरी बोला जाता है और आप उसको कहना चाहते हैं नहीं नहीं कोई बात नहीं, ठीक है, जब हम फॉरगिव कर देते हैं यानी कि सॉरी के रिप्लाई के तौर पे जब आप आ, कहना चाहते हैं नहीं कोई बात नहीं, it's okay, it's all right, तब आप कह सकते हैं किनी शिनाइदे या फिर किनी शिनाइदे कुदासाई। तो देखिए, I hope आपको ये वीडियो से इन वर्ड्स को सीखने में काफ़ी हेल्प मिली होगी। मुझे कमेंट करके बताएं कि और भी वर्ड्स की एक्सप्लेनेशन आपको चाहिए हो तो आ, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं बेस्ट एक्सप्लेनेशन आपको देने की कोशिश करूँ। Thank you so much.